गुजरात के अहमदाबाद में एक ऐसा अनोखा भगवान गणेश का मंदिर है जिसकी मान्यता तो दूर दूर तक है, साथ ही वो अपनी अनोखेपन के लिए भी मशहूर है। इस मंदिर का इतिहास 500 साल पुराना बताया जाता है। आखिर ये मंदिर क्यों इतना खास है, इस रिपोर्ट में देखिए।
अहमदाबाद में साबरमती नदी के पास भगवान गणेश का एक मंदिर श्रद्धालुओं के लिए खास अहमियत रखता है। माना जाता है कि ये मंदिर 500 साल से भी ज्यादा पुराना है।
यहाँ आके मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये ये मंदिर राजा महाराजाओं के टाइम से है, बहुत पुराना है। यह 500 साल पुराना है मंदिर। यहाँ सबकी मनोकामना पूरी होती है। हमें यहाँ आके सुकून मिलता है।
मंदिर जमीन से 90 फीट नीचे है। मंदिर के पुजारी का कहना है कि इसे राजाओं ने इतना नीचे इसलिए बनवाया था ताकि वे शांति से पूजा कर सकें।
राजा महाराजा और लोग इसका मेन राजा था, हिंदू राजा, वो इनका पूजा पाठ के लिए नीचे अंडरग्राउंड के अंदर बैठने के लिए, शांति बैठने के लिए करा था। वो शांति करके बैठने के लिए, शांति पूजा पाठ करने के लिए शिव जी और गणेश वे दोनों करके पाठ पूजा पाठ करके फिर ऊपर जावे।
श्रद्धालुओं का कहना है कि जब भी साबरमती नदी में पानी बढ़ता है तब तब मंदिर में पानी घुस जाता है, मूर्तियों को स्नान कराता है और उन्हें या मंदिर को नुकसान पहुंचाए बिना निकल जाता है।
और ये मंदिर से कम से कम नब्बे फुट नीचे है, बराबर। और नदी का पानी भी अंदर आता था पहले, ये तो रिवर फ्रंट बन गया उसके हिसाब से नहीं आता है। जब जब भी बाढ़ आती थी तब वो नदी का पानी पूरा यहाँ आ जाता था, शिव जी को गणेश जी को नहला के चला जाता था।
गणेश चतुर्थी पर मंदिर में बड़ी संख्या में श्रद्धालु पूजा करने आते हैं। कुछ औलाद की कामना करते हैं तो कुछ घर या कार की। माना जाता है कि भगवान गणेश सभी की इच्छा पूरी करते हैं।